बदला मीठा होता है भाया मीठा होता है जो रॉक के वापस आजाने से जो भी मामला गरमा आए था उस पर पानी की थोड़ी चीटे वरसाते हुए कूडी रोट्स ने भी कुछ हफ्ते पहले हुए अपनी बदला मी का बदला बड़े ही सैर्वेज मोड में ले ही लिया अपने गंजे के कान के नीचे लाफा जड़कर जो के अभी ये बात इतनी बड़ी हो चुके कि तुम ही सोचो कूडी रोड जिसके सामने हॉलिवूड का सबसे बड़ा अमीर एक्टर खड़ा है जो कि उसे दो मिनिट मात्र दो मिनिट में ही उपर से नीचे तक खरीच सकता है उसके कान के नीचे गाना बजा देना वो भी भरे स्टेडियम में इस सचिन में गूदा तो है बाई लेकिन कही न कही इस रियक्शन के पीछे रॉक ही था क्योंकि स्मैक डाउन की वो रात एक्चुली थी जवाब के इंतजार में कि जो चैलेंज रॉक नी कूडी और सेट रॉलिंस को दिया था तो गो अगेंस रॉमन एंड रॉक इंटेक्टी मैच एट रसलमेनिया 40 तो उसके बाद अपनी कहानी पूरी करने का मौका उसे फिर से नहीं मिलेगा जिसके लिए इतना बड़ा कांट चल रहा है अब इसी रिस्क की वज़ेसे कही न कई कोडी इस बात को लेकर सोची रहा था तभी सेत रॉलिंस बीच में कूद पड़ा और उसने रॉक को भी काफी कुछ सुना दिया कि अब तेरा टाइम गया तू हमारे दोर में कीडा करने वाला तू कोन हता है वगेरा वगेरा और उसने वो रसल मेनिया का चैलेंज एकसेट कर लिया और बस यहाँ पर रॉक का खाम खतम हुआ लेकिन टकले के अंदर इतनी खुजली है कि उसने कोडी रोट को जलील करते हुए उसे अपने गुज़रे हुए पापा की याद दिलाई और यह कह दिया कि तू तेरे सारे भाईव एनो मैसे सबसे यंग है क्योंकि तू एक गलती है और ट्रिगर कर रहा था सामने वाला ट्रिगर हो गया और उसने खीच दिया इसकी माग का कान के नीचे एपिसोड फिनिश जा लेको भले इस क्रिप्ट की यह डिमांड है कि रॉक रसल मेनिया को ऊपर उठाए जिसके लिए उसका यह एंटी एरो आउतार विद ब्रैंड न्यू बैडएस एंट्री विचिस लूक्स एपसुलूटली टाउका मतलब वह ऐसा ब्लैक एडम की तर फिर्वीजली चमका लेकिन कहीं न कहीं बुरा तो तब लगेगा जब इस गंजे की वज़े से सपना सपनाही रह जाएगा इस सारी की सारी बसड में इसे एंटेटेंट्मेंट तो भर भरके मिलेगा तो सब्सक्राइब कर ले मेरे भाई रसल में यह अबी और करनी है मैं मि इस्ता.